को आदेश हुए कि आपको राजनीतिक क्षेत्र में काम करना है।
आर एस एस से जुड़कर भाजपा में आप आए और किसानों के हित के लिए काम आप लोगों ने किए, आपकी पार्टी ने किए, क्योंकि कहीं ना कहीं आरोप लगते हैं।
किसानों के लिए भारतीय जनता पार्टी ने सदैव किसान किस प्रकार आगे बढ़े इसके ऊपर कार्य किया, लेकिन विपक्ष के जो लोग थे उन्होंने किसानों को उकसाने का काम किया।
जी, एक वक्त लगा था कि अब अगला टिकट Ajit Chahal का होने वाला है, लेकिन फिर यकायक टिकट कट गया, टिकट किसी और को दे दिया गया।
यूनियन का गढ़ रहा है और किसान आंदोलन का गढ़ रहा है वो गांव, वहाँ पर भी हमने दस हज़ार के करीब लोगों की भीड़ एकत्रित की थी। जींद जिले से शुरू होकर जींद, कैथल और फतेहाबाद में यात्रा का समापन हुआ था। मैंने रात्रि को पता किया तो तीनों जिलों में जो टॉप के तीन पॉइंट थे उनमें से हमारा एक पॉइंट था। टिकट मेरे को मिलेगी और सौ परसेंट चुनाव लड़ेंगे।
लेकिन कमलेश ढांडा एक बड़ा नाम है, मंत्री भी हैं, तो क्या लगता है कि भाजपा आप पर दाव खेलेगी?
बड़ा नाम है, उनको मंत्री बनाया, सारा कुछ है, ज़रूरी नहीं है कि हर बार उन्हीं को टिकट मिले। मेरे को लगता है कि भाजपा अवश्य मेरे ऊपर दांव खेलेगी, No doubt.
जी। Kalayat में कमलेश ढांडा है, जे पी जयप्रकाश है, बड़े बड़े नाम हैं, बड़े बड़े चेहरे हैं, उनके बीच क्या अपनी जगह वजूद तलाश पाएंगे Ajit Chahal?
मज़ा तभी आता है, नाम तभी होता है जब हम बड़े अजगरों के बीच में खेलते हैं।
जी, तो पूरी तरह से तैयार हैं आप?
हाँ, बिल्कुल तैयार हूँ मैं पूरी तरह से, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन लेकिन कहा जाता है कि Ajit Chahal तो अपने स्कूल में बिजी हैं, जनता के बीच नहीं जा पाते, जनता के बीच लगातार जुड़े रहते हैं, या उनसे कटाव हो गया आपका?
बिल्कुल सप्ताह में एक दिन दो दिन जितना भी टाइम मिलता है मैं जुड़ने का कार्य करता हूँ, लोगों के सुख दुख में शामिल होने का कार्य करता हूँ।
जी
बहुत से नेताओं को मैंने देखा है किसी के मौत पे गए हैं गोडा मोड़ने के लिए, उसकी फ़ोटो को भी सोशल मीडिया पे डाल देते हैं। देखिए, जनता को पता है कि Ajit Chahal कैसा व्यक्ति है, उनको पता है हम झूठ नहीं बोलते।
जी
बहुत से लोग मिलेंगे आपको राजनीति में, तरह तरह के लोग हैं, कहते कुछ हैं करते कुछ हैं, जो कि बहुत पुराना एक विषय था। Kalayat में लड़कियों की शिक्षा सुचारू नहीं चल पाती थी, आज उस कॉलेज में एक हज़ार से भी अधिक लड़कियां शिक्षा ग्रहण कर रही हैं।
जी। जो टिकट के अभिलाषी होते हैं वो आला कमान के चक्कर काटते हैं, चरण वंदना करते हैं। Ajit Chahal भी क्या उनकी हाजिरी लगाते रहते हैं?
जनता की तरफ से भी, आलाकमान की तरफ से भी चुनाव लड़ेंगे और बड़े अच्छे मार्जिन से जीतेंगे।
जी।
चाहे कोई भी हमारे उसमें कंपटीशन में रहे, बड़े नेताओं के साथ चुनाव लड़ने में और भी मज़ा आएगा।
नमस्कार, स्वागत है आपका Haryana Aaj पर। Haryana Aaj एक ऐसे हलके में पहुंचा है जहां से Haryana सरकार में, भाजपा सरकार में मंत्री हैं, एक कद्दावर नेता भी यहां पर रहे हैं जिन पर ग्रीन ब्रिगेड का सिपह सालार होने का ठप्पा भी लगा है। जी हां, आप समझ ही गए, मैं पहुंचा हूं Kalayat हलके में। Kalayat हलके का जब जिक्र करते हैं तो एक नाम है, एक नेता है भाजपा के, उनका नाम सबसे आगे सबकी जुबान पर दिखाई और सुनाई देता है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं Ajit Chahal की। Ajit Chahal वो नाम है जो आर एस एस से जुड़े रहे, शिक्षाविद है, शिक्षा के क्षेत्र में भी अग्रणी काम उन्होंने किया और वो भाजपा के नेता भी हैं। उन्हीं से जानते हैं, उन्हीं का परिचय आज कराने वाला हूं। चहल साहब, सबसे पहले स्वागत है Haryana आज पे।
जी स्वागत है यशपाल जी कंचन, आप Haryana आज के दर्शकों को, आप सबको मैं आपके माध्यम से नमस्कार, शुभकामनाएं आपको।
चहल साहब, आज जनता आपको जानती है कि आप भाजपा के नेता हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी जड़ें आर एस एस से जुड़ी हुई हैं। आर एस एस से आपकी शुरुआत हुई और शिक्षा दीक्षा हुई, कैसे जुड़ना हुआ, क्या क्या काम किया?
जी देखिए, आर एस एस से तो बचपन से हम अनाज मंडी में रहते थे, वहाँ बहुत पुरानी शाखा Kalayat में लगती है।
जी।
अठासी उन्नीस सौ अठासी नवासी के करीब संघ से जुड़ गए थे हम, तो संघ में शिक्षण भी किया और काम भी किया। जब मेरे को आदेश हुए कि आपको राजनीतिक क्षेत्र में काम करना है, तो मैं अपना राजनीतिक क्षेत्र में मेरे को भेज दिया गया, राजनीतिक क्षेत्र में काम कर रहे हैं।
जी जी
तो सर्वप्रथम मेरे को भारतीय जनता पार्टी में किसान मोर्चा जिला अध्यक्ष की जिम्मेवारी दी गई, तो मैंने बड़े बखूबी निभाया, उसमें हमने बड़े अच्छे से काम किया और लगातार करते रहे।
जी।
किसानों के बारे में आवाज़ उठाई। पहले पूर्व की सरकारों में किसानों को दो दो चार चार पाँच पाँच रुपए मुआवजे के चेक मिलते थे, तो अब सरकार ने किसानों के लिए
जी जी
दस हज़ार से करीब ऊपर आंकड़ा पहुंच गया है जो किसानों के लिए मुआवजा मदद दी जा रही है।
जो उनको मदद दी जाती है। चहल साहब, आप किसान मोर्चा कार्यकारिणी सदस्य हैं, प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य हैं, तो क्या वाकई में आर एस एस से जुड़कर भाजपा में आप आए और किसानों के हित के लिए काम आप लोगों ने किए, आपकी पार्टी ने किए? क्योंकि कहीं ना कहीं आरोप लगते हैं कि भाजपा के शासन में किसानों को लंबा आंदोलन करना पड़ा। किसानों का भला करने की आप बात करते हैं, कितना भला आपकी सरकार कर पाई है?
देखो, किसानों के लिए भारतीय जनता पार्टी ने सदैव किसान किस प्रकार आगे बढ़े इसके ऊपर कार्य किया और उसके लिए बहुत माननीय देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी की किसानों को ऊपर उठाने के लिए बहुत ही अच्छी नीति थी, उसके तहत मोदी जी काम कर रहे थे।
जी
लेकिन किसानों को तो अच्छी लगी, लेकिन विपक्ष के जो लोग थे उन्होंने किसानों को उकसाने का काम किया।
जी।
और आज आप देखिए, चलो वो वापिस ले लिए गए थे कानून, तीन कानून थे। आज हर बच्चे, बूढ़े, युवा, शिक्षित, हर आदमी के जुबान पर ये है कि कोई एक क्षेत्र अगर आगे बढ़ रहा है तो कृषि का क्षेत्र है।
जी।
हर आदमी को कृषि के क्षेत्र से, आज हम बच्चों के एडमिशन के लिए जाते हैं तो कृषि के से संबंधित पढ़ाई के बारे में बच्चों को सोचा जाता है कि उस क्षेत्र में भेजा जाए, उसमें एडमिशन दिलवाया जाए, क्योंकि कृषि आने वाला बहुत बड़ा एक व्यापार है, अब दिखने लगे लोगों को फोकस।
जी, जिसको फोकस भाजपा कर रही है।
बाद
चलिए, राजनीति की अगर मैं बात करूं, दो हज़ार उन्नीस में जब आशीर्वाद यात्रा मुख्यमंत्री मनोहर लाल की निकली थी तो सबसे ज्यादा भीड़ आपने जुटाई थी। एक वक्त लगा था कि अब अगला टिकट Ajit Chahal का होने वाला है, लेकिन फिर यकायक टिकट कट गया, टिकट किसी और को दे दिया गया। उसके बाद उसके बाद किस तरह से परिदृश्य बदला, उस पर बात करना चाहूंगा।
नहीं, देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी की जो जन आशीर्वाद यात्रा दो हज़ार उन्नीस में थी, हमारे को शिमला गांव में एक पॉइंट मिला था।
जी
शिमला गांव किसान यूनियन का गढ़ रहा है और किसान आंदोलन का गढ़ रहा है वो गांव। वहाँ पर भी हमने दस हज़ार के करीब लोगों की भीड़ एकत्रित की थी। और उस दिन जींद ज़िले से शुरू होकर जींद, कैथल और फतेहाबाद में यात्रा का समापन हुआ था। मैंने रात्रि को पता किया तो तीनों ज़िलों में जो टॉप के तीन पॉइंट थे उनमें से हमारा एक पॉइंट था।
जी।
तो टिकट मिलना ना मिलना ये हमारे भाग्य की बात है, कहीं ना कहीं भाग्य में नहीं था हमारे। हम सेवा कर रहे हैं, सेवा राजनीति के माध्यम से, कोई बात नहीं, टिकट तो एक ही व्यक्ति को मिलनी होती है, वो जिसको मिलनी थी वो मिल गई थी।
जी लेकिन लेकिन अब चौबीस में Ajit Chahal चाहेंगे कि टिकट लेकर आए, जनता की सेवा के लिए विधायक बनकर विधानसभा में पहुंचे।
हाँ बिल्कुल, राजनीति में चुनाव लड़ने की इच्छा सबकी रहती है और हाँ बिल्कुल इच्छा है, और मैं टिकट मेरे को मिलेगी और सौ परसेंट चुनाव लड़ेंगे।
जी, आपकी भी रहेगी सौ परसेंट चुनाव। लेकिन कमलेश ढांडा एक बड़ा नाम है, मंत्री भी हैं, तो क्या लगता है कि भाजपा आप पर दाव खेलेगी?
वो ठीक है, वो बड़ा नाम है, उनको मंत्री बनाया, सारा कुछ है। ज़रूरी नहीं है कि हर बार उन्हीं को टिकट मिले।
जी
आगे बहुत से हमारे पूर्व में भी ऐसे मंत्री और एम एल ए सांसद रहे हैं जिनको टिकट नहीं दिया गया दोबारा। तो मेरे को लगता है कि भाजपा अवश्य मेरे ऊपर दांव खेलेगी, No doubt.
जी जी। लेकिन Kalayat में कमलेश ढांडा है, जे पी जयप्रकाश है, बड़े बड़े नाम हैं, बड़े बड़े चेहरे हैं, उनके बीच क्या अपनी जगह वजूद तलाश पाएंगे Ajit Chahal?
देखिए, मज़ा तभी आता है, नाम तभी होता है जब हम बड़े अजगरों के बीच में खेलते हैं।
जी, तो पूरी तरह से तैयार हैं आप।
हाँ बिल्कुल तैयार हूँ मैं पूरी तरह से, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन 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 कहा जाता है कि Ajit Chahal तो अपने स्कूल में बिजी हैं, जनता के बीच नहीं जा पाते, जनता के बीच लगातार जुड़े रहते हैं, या उनसे कटाव हो गया आपका?
बिल्कुल लगातार हलके के लोगों से सप्ताह में एक दिन दो दिन जितना भी टाइम मिलता है मैं जुड़ने का कार्य करता हूँ, लोगों के सुख दुख में शामिल होने का कार्य करता हूँ।
जी
लेकिन इतना काम नहीं करता कि बहुत से नेताओं को मैंने देखा है किसी के मौत पे गए हैं गोडा मोड़ने के लिए, उसकी फ़ोटो को भी सोशल मीडिया पे डाल देते हैं, शादी में गए हैं उसकी फ़ोटो को डाल देते हैं। ये मेरे बस की बात नहीं है, जनता से मिलता रहता हूँ।
हाँ, लेकिन जनता से मिलते रहते हैं। क्या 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 जनता से किस तरह का प्यार मिल रहा है, किस तरह का आशीर्वाद मिल रहा है, किस तरह का उत्साह मिल रहा है?
देखिए, जनता को पता है कि Ajit Chahal कैसा व्यक्ति है, उनको पता है हम झूठ नहीं बोलते।
जी
बहुत से लोग मिलेंगे आपको राजनीति में, तरह तरह के लोग हैं, कहते कुछ हैं करते कुछ हैं। हमने तो पिछली बार जब पता लग गया था Kalayat का कॉलेज की घोषणा बहुत टाइम पहले से हो चुकी थी, गर्ल कॉलेज Kalayat में, जो कि प्राइवेट ट्यूशन सेंटर था, लगातार पंद्रह दिन तक हमने माननीय मुख्यमंत्री जी से और माननीय सुभाष बराला जी प्रदेश अध्यक्ष होते थे, उनसे मिलकर के Kalayat के कॉलेज को शुरू करवाने का कार्य किया।
जी जी
पूरी Kalayat की जनता को पता है इस बात का, जो कि बहुत पुराना एक विषय था भी Kalayat में लड़कियों की शिक्षा सुचारू नहीं चल पाती थी।
जी जी जी।
आज उस कॉलेज में एक हज़ार से भी अधिक लड़कियां शिक्षा ग्रहण कर रही हैं।
अब आपने जिक्र किया प्रदेश अध्यक्ष का, अक्सर होता है कि जो टिकट के अभिलाषी होते हैं वो आला कमान के चक्कर काटते हैं, चरण वंदना करते हैं। Ajit Chahal भी क्या उनकी हाजिरी लगाते रहते हैं?
देखिए, मैं यूं नहीं किसी व्यक्ति विशेष की हाजिरी लगाता हूँ। भारतीय जनता पार्टी संगठन के जो आदेश होते हैं आदेशानुसार काम करते हैं और जो हमारे नेता हैं सबसे मिलने जुलने का कार्य रहता है समय समय पर, ऐसी तो कोई बात नहीं है।
जी। जी, आश्वस्त हैं जनता की तरफ से भी और आला कमान की तरफ से भी?
आश्वस्त हूँ, पूरा आश्वस्त हूँ, बिल्कुल। जनता की तरफ से भी, आला कमान की तरफ से भी चुनाव लड़ेंगे और बड़े अच्छे मार्जिन से जीतेंगे।
जी
चाहे कोई भी हमारे उसमें कंपटीशन में रहे, बड़े नेताओं के साथ चुनाव लड़ने में और भी मज़ा आएगा।
जी जी चलिए चलिए चलिएगा। आपको क्या लगता है Kalayat हलके से क्या Ajit Chahal वाकई में एक मजबूत दावेदार के तौर पर, भाजपा के चेहरे के तौर पर उभर कर आएंगे, आए हैं? कितना आप मानते हैं? कमेंट करके जरूर बताइएगा। और बहुत बहुत धन्यवाद चहल साहब मैं करूंगा Haryana से बात करने के लिए।
नहीं यशपाल जी, आपका और आपके माध्यम से सभी दर्शकों का भी मैं धन्यवाद करूंगा जो सुन रहे हैं। सब अधिक से अधिक Haryana आज को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। और दर्शकों का भी मैं धन्यवाद करूंगा जो इस वीडियो को देख रहे हैं। लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। कैमरामैन प्रदीप के साथ यशपाल कंचन।